हेलो दोस्तों, मैं Dr.Imtiyaz और आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे गठिया मतलब कि arthritis के मरीजों को कौन-कौन सी दालों को अपनी डाइट में ऐड करना है। तो हम इस वीडियो में सारी डिटेल में इसके बारे में जानकारी हासिल करेंगे। तो आइए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
देखिए, गठिया एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें जोड़ों में सूजन आ जाती है, साथ में जोड़ों में अकड़न भी देखने को मिलती है, दर्द भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। बहुत से लोग तो ऐसे होते हैं उनको चलना भी मुश्किल हो जाता है। और ये बीमारी किसी भी उम्र में हो सकती है, लेकिन साठ साल के बाद वाले लोगों में ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर हम बात करें यहाँ पर कि हमें इस गठिया की बीमारी में कौन-कौन सी दालों को खाना चाहिए, तो इसमें पहले नंबर पर आप खा सकते हैं मसूर की दाल, क्योंकि क्योंकि इसमें फाइबर होता है, प्रोटीन होता है, सोडियम हो गया, कैल्शियम हो गया, आयरन, पोटेशियम, फोलेट आदि, ये बहुत अच्छी मात्रा में आपको मौजूद मिलेंगे इस दाल के अंदर। इसमें मौजूद प्रोटीन जो होता है वो हमारी हड्डियों को हड्डियों को मजबूत करने में मदद करता है और ये वज़न को कम करने में भी मदद करता है, क्योंकि arthritis में वज़न को कंट्रोल रखना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और दूसरे नंबर पर आप चने की दाल को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें प्रोटीन भी मिलेगा, फाइबर मिलेगा, विटामिन सी मिलेगा, फास्फोरस मिलेगा और ये सभी चीज़ें शरीर में हड्डियों को फिट रखने में बहुत ज़्यादा इनके फ़ायदे देखने को मिलते हैं। arthritis में इसका सेवन बहुत ज़्यादा फ़ायदा इन चीज़ों से बताया गया है। और ये दालें सूजन को भी कम करने का काम करती हैं, वज़न को भी कंट्रोल करने का ये चीज़ें काम करती हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.